Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में मैं आप लोगों को Simple suit cutting करना बताऊंगी, जिसके लिए मैं इस फैब्रिक को यूज़ कर रही हूँ। ये जो है दो मीटर से भी कम फैब्रिक है। इस फैब्रिक को जो है पहले अच्छा से टू फोल्ड करना है। देखिए ये ओपन वाला साइड से जो है पहले टू फोल्ड करेंगे, इनके बाद इसको दोबारा जो है वो फोर फोल्ड करेंगे। इस तरह से इसको दोबारा फोर फोल्ड करना है और इसको जो है अच्छा से प्रेस कर लेना है ताकि मेज़रमेंट करने में ज़्यादा आसानी हो। और इसको हमेशा रॉन्ग साइड के तरफ से ही मेज़रमेंट का मार्किंग करना है। तो इधर जो है ओपन वाला साइड है और अपने तरफ को फोल्ड वाला साइड है। अब जो है सबसे पहले लेंथ लेंगे। मैं लेंथ यहाँ पे फोर्टीन इंच रखूँगी, यानी चालीस इंच, और यहाँ पे थ्री इंच एक्स्ट्रा लूँगी मैं फोल्डिंग के लिए। जो मैं यहाँ पे हैंड स्टिच करूँगी इसलिए मैं यहाँ पे थ्री इंच रखूँगी। अगर आपको मशीन का सिलाई को लगाना है तो आप यहाँ से एक से दो इंच ही एक्स्ट्रा लीजिएगा। मैं यहाँ पे हैंड स्टिच करूँगी इसलिए थ्री इंच रखूँगी। इनके बाद जो है यहाँ पे लाइन को मार्क कर ले, जहाँ तक आपको फिक्स लेंथ रखना है वहाँ पे मार्क कर ले। अब जो है यहाँ पे शोल्डर लेना है, तो शोल्डर मैं यहाँ पे सेवन इंच रखूँगी। सेवन इंच पे इस तरह से मार्क करना है और यही से आर्म होल के लिए सेवन इंच पे निशान लगाना है। जो हम लोग का आर्म होल का निशान आएगा वो सेवन इंच पे आएगा। और इस यहाँ पे भी लाइन को मार्क कर लेना है। इधर को भी देखिए इस तरह से चेस्ट के लिए जो हम लोग मेजरमेंट के लिए निशान लगाएंगे इसमें भी इस तरह से लाइन को ड्रॉ कर लेना है। अब यहाँ पे जो हम लोग मार्किंग किए हैं यहीं से नीचे की ओर हमें सिक्स इंच पे एक निशान लगाना है, जो कमर के लिए यहाँ पे मेजरमेंट आएगा। तो सिक्स इंच पे यहाँ पे भी लाइन को मार्क कर लेना है। अब जो निशान हम लोग कमर के लिए लगाए हैं यहीं से नीचे की तरफ फिर जो है एक निशान सेवन इंच पे लगाना है इस तरह से, या फिर आप ऊपर से भी यहाँ से भी मेजरमेंट करते हुए ले सकते हैं। यहाँ पे तेरह या चौदह इंच पे निशान को लगा सकते हैं। अगर आप चाक बड़ा पहनते हैं तो आप यहाँ पे चौदह लगाइएगा और अगर कम पहनते हैं तो तेरह लगाइएगा। तो मैं यहाँ पे चौदह लगाऊंगी। इनके बाद जो है अब जो है मुझे बस्ट के लिए निशान लगाना है। जितना भी आपका चेस्ट का साइज़ है इसको फोर से डिवाइड करना है, यानी आपको इंची टेप को फोर फोल्ड करना है और यहाँ पे मार्किंग को कर लेना है। तो मेरा है यहाँ पे चौंतीस इंच, जिसको फोर फोल्ड करने से फोर से डिवाइड करने से होगा साढ़े आठ इंच और टू इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। ऐसा ही सेम हमें यहाँ पे भी कमर में भी करना है। जितना भी आपका कमर का साइज है इसको फोर से डिवाइड करना है, मार्किंग करना है और टू इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। सेम वही प्रोसेस से अब जो है कमर के लिए निशान को लगाना है। तो कमर मेरा है यहाँ पे छत्तीस इंच, जिसको फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा नौ इंच और यहाँ पे टू इंच एक्स्ट्रा कर लेंगे मार्जिन के लिए। अगर आप ऐसे ही नहीं पाते हैं तो जितना भी आपका मेजरमेंट है अपने इंची टेप को मेजरमेंट करना है और इंची टेप को फोर फोल्ड करना है। तो जितना भी आएगा इसी हिसाब से यहाँ पे आपको मार्किंग कर लेना है और टू इंच करके एक्स्ट्रा ले लेना है मार्जिन के लिए। आप यहाँ पे टू इंच भी ले सकते हैं या फिर वन एंड हाफ इंच भी ले सकते हैं। अब जो है कमर में जो निशान आया है हम लोग का, तो मेरा है नौ इंच। ऐसा ही सेम नौ इंच मुझे नीचे की तरफ को जो हम लोग का दामन आएगा, दामन में भी लगाना है। तो नौ इंच यहाँ पे नौ इंच पे लगाना है। जितना कमर का मेजरमेंट होगा इतना ही हमें दामन में भी लगाना है। और टू इंच जो है एक्स्ट्रा लिए थे, यहाँ पे भी टू इंच एक्स्ट्रा ले लेना है फोल्डिंग के लिए, जो हम लोग को फोल्ड करने के लिए आ जाएगा। अब यहाँ पे टोटल मेजरमेंट हो जाएगा यहाँ पे ग्यारह इंच। तो ग्यारह इंच पे टोटल मेजरमेंट करने के बाद यहाँ पे इस तरह से लाइन को मिला लेना है। तो देखिए इस तरह से लाइन को मिला लेंगे और नीचे में जो थ्री इंच एक्स्ट्रा लिए हैं वो फोल्डिंग के लिए लिए हैं। अब जो है यहाँ पे आर्मोल का शेप को देना है, तो पहले बैक के लिए देंगे। तो बैक का यहाँ पे आर्मोल का शेप में मेजरमेंट डेढ़ इंच पे आएगा। पहले बैक के लिए आर्मोल का शेप को देना है डेढ़ इंच पे और यहाँ पे आर्मोल का गोलाई को देना है। यही से जो हम लोग का यहाँ का मेजरमेंट आया है इसको इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी एक मार्किंग कर लेंगे। इससे आर्मोल का शेप का मेजरमेंट बहुत ही अच्छा से आता है, शेप बहुत ही अच्छा आता है। इसीलिए यहाँ पे हाफ करते हुए इसको लाइन को मार्क करते हुए इसको निशान को लगा ले। अब जो है यही से अंदर के तरफ जो है हम लोग को फ्रंट के लिए निशान लगाना है। अंदर की तरफ हाफ इंच करते हुए यहाँ पे आर्मोल का शेप को देना है जो फ्रंट के लिए आएगा। अब जो है नेक के लिए यहाँ पे निशान को लगाना है। नेक की चौड़ाई जो है वो यहाँ पे थ्री इंच है, तो नेक की चौड़ाई पे थ्री इंच पे लगाएंगे। और लंबाई जो है, लंबाई मैं फ्रंट के लिए फाइव इंच रखूँगी और बैक में जो है वो मैं डिज़ाइन दूँगी। तो डिज़ाइन आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ्रंट के लिए फाइव इंच पे निशान को लगाऊंगी और यहाँ पे इस तरह से जो है बॉक्स को बना लेना है। और यहाँ पे जो है गोलाई देना है, तो गोलाई के लिए यहाँ से अंदर की तरफ वन इंच पे निशान को लगाएंगे और यहाँ पे जो है राउंड शेप का निशान को लगा लेंगे इस तरह से। अब जो है तीरे के लिए निशान लगाना है, तो हाफ इंच डाउन करते हुए यहाँ पे तीरे के लिए निशान को लगाएंगे। देखिए इस तरह से हाफ इंच डाउन करेंगे और यहाँ पे तीरे के लिए निशान लगा लेंगे ताकि हम लोग का तीरा जो है वो बार बार नीचे में ना गिरे, इसलिए यहाँ पे हाफ इंच करते हुए निशान को लगाना है। मैं नेक को बाद में कट करूँगी, लेकिन यहाँ पे मैं बॉडी पार्ट को कट कर लूँगी। तो पहले बॉडी पार्ट में फ्रंट बैक के हिसाब से यहाँ पे आर्महोल को कट करना है।
पूरे को कट कर लेने के बाद यहाँ से जो है वो बैक पार्ट को हटा लेंगे और फ्रंट पार्ट में जो हाफ़ इंच अंदर करते हुए आर्म होल का निशान को लगाए थे इसको कट कर लेना है। इसको अच्छा से सेट कर ले। इनके बाद हाफ़ इंच अंदर करते हुए जो फ्रंट के लिए निशान लगाए थे आर्म होल का, इसको कट कर ले। अब जो है सूट का मिडिल में कट लगाना है, जो नेक में हम लोग का मिडिल को कट करना है। और यहाँ पे जो फिटिंग की सिलाई को लगाएँगे तो यहाँ पे भी एक कट लगा ले। एक कट जो है वो कमर में लगाए, एक कट यहाँ पे हिप में जो हम लोग का सिलाई का लास्ट भाग आएगा, और एक कट जो है वो नीचे को, नीचे की तरफ को लगाना है। यहाँ पे भी एक कट को लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है इस तरह से फोल्ड करते हुए इनके बाद इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, जो मैं हैंड स्टिच दूंगी। आप मशीन का भी सिलाई को लगा सकते हैं। तो मेरा बॉडी पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब जो है बचा हुआ फैब्रिक से मुझे स्लीव्स को निकालना है। तो पहले फैब्रिक को इस तरह से टू फोल्ड करेंगे, इस तरह से टू फोल्ड करना है। इनके बाद जो है इसको दोबारा इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। जैसे हम लोग सूट को फोल्ड किए थे ऐसा ही हमें स्लीव्स का फैब्रिक को भी फोर फोल्ड कर लेना है। तो ओपन वाला साइड को इधर रखना है और फोल्ड वाला साइड को अपने तरफ को रखना है। और हाफ इंच यहाँ पे पहले ऊपर को मार्क कर लेंगे, क्योंकि कपड़ा मेरा आगे पीछे है, इसीलिए यहाँ पे हाफ इंच करते हुए यहाँ पे मार्क कर लेना है। इनके बाद यहाँ पे स्लीव्स का लेंथ को रखना है। तो आप यहाँ पे छोटा स्लीव्स भी बना सकते हैं या फिर बड़ा स्लीव्स भी बना सकते हैं, अपने हिसाब से आप स्लीव्स को रख लीजिएगा। मैं यहाँ पे स्लीव्स की लेंथ जो है वो एट इंच रखूँगी। इस तरह से एट इंच लेंथ रखना है। इनके बाद यहाँ पे भी मार्किंग को कर लेना है। मार्किंग को करते हुए हाफ इंच ऊपर में जो मार्क किए थे इसको भी कट कर लेना है और नीचे में भी एट इंच में जो मार्क किए थे इसको भी कट कर लेना है। अब जो है हमें अपना सूट को लेना है। जो सूट का आर्म होल को हम लोग कट किए थे इसी को दोबारा जो है हम लोग को मेजरमेंट करना है। तो देखिए ये जो है सूट है और सूट का आर्म होल को पहले मेजरमेंट कर लेते हैं कि कितना आया है। इस तरह से इंची टेप को रखते हुए इसको मेजरमेंट कर लेना है। जितना भी मेजरमेंट आया है इसी हिसाब से यहाँ पे लाइन को मार्क कर लेना है। देखिए इस तरह से यहाँ पे मार्क कर लेंगे।
और नीचे यहाँ पे जो है इधर थ्री इंच पे एक मार्क करना है और यहाँ से नीचे की तरफ जो है वो ढाई इंच पे मार्क करना है। यहाँ पे जो है आपका स्लीव्स के लेंथ के हिसाब से मार्क करना है। अगर आपका फुल स्लीव्स है तो यहाँ पे तीन इंच पे भी निशान को लगा सकते हैं, या अगर छोटा स्लीव्स है तो यहाँ पे दो इंच पे भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे दो इंच पे निशान को लगाने के बाद यहाँ पे स्लीव्स का लेंथ को मतलब स्लीव्स का शेप को दे देना है। जैसा स्लीव्स का शेप है ऐसा ही स्लीव्स का शेप को दे देना है। और यहाँ पे बॉटम के लिए निशान लगाना है। जितना भी आपका बॉटम है इसको टू फोल्ड करना है। तो मेरा है यहाँ पे एट इंच, एट को यहाँ पे टू फोल्ड करने से होगा फोर इंच और टू इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। और इसको इस तरह से स्लीव्स को, स्लीव्स का मार्किंग को कर लेना है। इस तरह से मार्किंग को कर लेना है। और यहाँ पे फ्रंट के लिए जो है स्लीव्स का मार्क करना है। तो हाफ इंच अंदर करते हुए इसमें भी इस तरह से अंदर करते हुए मार्किंग को करेंगे। तो देखिए स्लीव्स का मार्किंग भी हो गया है। अब जो है कट कर लेना है। कट जो है वो पहले बैक के हिसाब से ही करना है। एक कट मिडिल में लगाना है, एक कट जो है वो बॉटम में लगाना है। और स्लीव्स को ओपन करते हुए जो हम लोग फ्रंट के लिए हाफ इंच करते हुए निशान को लगाए थे इसमें भी कट कर लेना है। इस तरह से इसमें भी कट को लगा लेना है। तो देखिए मेरा स्लीव्स भी जो है वो कंप्लीट हो गया है। तो मेरा यहाँ पे स्लीव्स भी कंप्लीट हो गया है और बॉडी पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ ही घंटे का ऑल पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि हर नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन को सबसे पहले पा सके। और अगर इस सूट की वीडियो stitching की वीडियो को देखना है तो हमें कमेंट में अपना राय ज़रूर दीजिएगा। मैं इसका भी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।